नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं फोकस Study With Abhi में। तो सबसे पहले आप सभी को मेरा जय गुरु। देखिए क्या है, चीज़ें कैसे चलेगी, ध्यान से सुनिएगा। ये आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस का सेशन है और एकदम टॉपिक वाइज टॉपिक चीज़ें चलेगी। जैसे अभी हम लोग फिजिक्स में पहला टॉपिक कवर करेंगे Motion चैप्टर, ठीक है, और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, एकदम ऐसा नहीं सोचना है कि हर चीज़ यहाँ पर पेड होगी इस चैनल पे, बिल्कुल नहीं। देखिए हम लोगों ने Motion चैप्टर यानी कि हिंदी में जिसे कहा था हमने गति, पूरा एनसीईआरटी का निचोड़ नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी हमने कंप्लीट कर ली है। एटलीस्ट Motion चैप्टर को हमने बारह तेरह लेक्चर में ख़त्म किया, ठीक है भाई। और ऐसा नहीं है कि एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे का वीडियो अपलोड कर दिया जिससे आपको बोरियत फील हो। बीस पच्चीस तीस मैक्सिमम तीस पैंतीस मिनट की मैंने वीडियो रखी है, ठीक है। तो अगर आप चाहें तो पर डे अगर एक घंटा भी टाइम देंगे तो आप एक सप्ताह में ये पूरा का पूरा Motion चैप्टर खत्म करेंगे एकदम डिटेल में। मैंने ये कोर्स का जो नाम कहा था कि जेएसएससी स्पेशल साइंस कोर्स है ये, अब ऐसा नहीं था। देखिए जेएसएससी का मतलब ये था कि आपका सचिवालय सहायक हो, चाहे दरोगा हो, चाहे पुलिस हो, या फिर उत्पाद सिपाही हो, या फिर जेपीएससी का एग्जाम दो आप। इसके अलावा हमने कहा कि आप अपने एसएससी सेंट्रल लेवल पे सीजीएल, सीएचएसएल, एमटीएस, सीपीओ या फिर जेई, उसके लिए अलग से नहीं, ये कोर्स जो मैंने डिज़ाइन किया कंप्लीट आपका हंड्रेड परसेंट एसएससी कवर करेगी। साथ के साथ रेलवे का भी जितना पेपर है, बट यहाँ पर एलपी टेक्नीशियन के अभी जो अपकमिंग वैकेंसियाँ है या ग्रुप डी में थोड़ी सी वहाँ पर एक थोड़ा सा फिजिक्स में जैसे कि बेसिक साइंस इंजीनियरिंग ड्राइंग में हमें वहाँ पर सीबीटी टू में थोड़ा डिटेल पढ़ना होता है और वहाँ पर न्यूमेरिकल्स थोड़े अधिक करने होते हैं और अच्छे लेवल पे। तो इसी कारण ये कोर्स में मैंने कहा था कि एलपी टेक्नीशियन के सीबीटी टू वाले इनरोल ना करें। लेकिन अब इसके अलावा जितने एग्जामिनेशन है, बीपीएससी हो, चाहे जेपीएससी हो, जेएसएससी हो, एसएससी है, हर एग्जाम के लिए ये कोर्स अवेलेबल है और कंप्लीट आपका कंटेंट यहाँ पर होगा। अगर जो लोग भी इच्छुक होंगे, अगर पूरा डिटेल पढ़ना चाहते हैं नाइन्थ और टेंथ पूरा एनसीईआरटी निचोड़ लेकर के और पूरा एकदम अपडेटेड कंटेंट के साथ कि अभी लेटेस्ट पैटर्न में किस प्रकार का ट्रेंड चल रहा है, और यहाँ पे क्वेश्चन सेशन ही आपका पूरा का पूरा आप एक प्रकार से डेमो देखिए। हालांकि डेमो यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड है। और जब आप एप्लीकेशन इंस्टॉल करिएगा, देखिए एप्लीकेशन इंस्टॉल करने से पहले ध्यान से सुन लीजिए, आप प्ले स्टोर पे सर्च करिए फोकस Study With Abhi, ठीक है, या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा कमेंट में, और नहीं तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिएगा। स्पेशली आप फोकस Study With Abhi भी सर्च करिएगा तो भी मिल जाएगा ग्रुप, या फिर आपको लिंक जो मिला है उस लिंक से ज्वाइन करिएगा तो वो आपका पर्टिकुलर जेएसएससी और जेपीएससी के लिए बना हुआ है वो ग्रुप, ठीक है भाई। तो ध्यान से अब देखिए ये सेशन कैसे चलेगा। यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी। आपके एसएससी में जितने पूछे गए सवाल है रेलवे में, या फिर आपके जेएसएससी और जो एक्सपेक्टेड अब बन सकते हैं एसएससी में, अभी जो अभी जो लेटेस्ट पैटर्न पे जो क्वेश्चन बन रहा है एसएससी में, रेलवे में, वो भी यहाँ पर आपका कराया जाएगा। अब Motion चैप्टर में हम लोग टोटल दो पार्ट में कवर करेंगे क्वेश्चन, ये प्रैक्टिस सेशन दो पार्ट का ये लेक्चर होगा।
Motion के बाद अब जैसे हम लोग पेड कोर्स में ख़त्म कर रहे होंगे एसिड और बेस, तो एसिड और बेस के क्वेश्चन चलेंगे, फिर लॉज ऑफ Motion चलेगा। तो अभी हम लोग फिजिक्स केमिस्ट्री का करेंगे और फिर हम लोग बायोलॉजी आएंगे, जब हम लोग पेड कोर्स में बायोलॉजी भी स्टार्ट कर लेंगे। तो ऐसे जो पेड कोर्स वाले स्टूडेंट हैं आप आराम से यहाँ से भी प्रैक्टिस कर लेंगे और आपका कंटेंट वहाँ भी मिल रहा है और हैंड रिटन हमारा कंटेंट भी वहाँ अवेलेबल है। तो जो इंटरेस्टेड है भाई, ठीक है, एक बार ज़रूर से इनरोल करिए, डेमो क्लास लीजिए। और साथ के साथ यहाँ पर आपको मैथ्स की भी क्लासेस अवेलेबल है, लक्ष्मण सर क्लास ले रहे हैं, और साथ के साथ आपकी रीजनिंग की भी एकदम कंटेंट क्वालिटी के साथ। और बहुत जल्द एक कॉम्बो टेस्ट सीरीज आपके लिए पर्टिकुलर हर एग्जामिनेशन के लिए हम लोग क्रिएट कर रहे हैं और उसमें पूरा का पूरा मेरा उसमें किस प्रकार से एनालिसिस कर रहा हूँ कि अभी लेटेस्ट पैटर्न में क्या चीज़ें चल रहा है उसमें चीज़ें देने की कोशिश करूँगा, ठीक है भाई। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो को ख़त्म करने के बाद अगर आपको लगता है कि वाकई कंटेंट क्वालिटी, जो कंटेंट या जो कंसेप्ट की बात होती है वह मिल रहा है, तो एक बार वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों तक शेयर करिएगा। और ये चीज़ें अगर आप करते हैं तो ही चीज़ें देखिए सर यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट चल सकती है, अदरवाइज हर चीज़ को पेड करना मुझे भी सही नहीं लगता, ठीक है। बाकी ये ऐसा नहीं है, ये पूरा आपको इस प्रकार फील कराएगा कि एमसीक्यू आप नहीं लगा रहे हैं, बल्कि आप कहीं ना कहीं से टॉपिक को क्लियर करते चल रहे हैं। बाकी आप कंटेंट को पूरा देखिएगा तो चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी। देखिए अच्छा, दूसरी चीज़ पेड कोर्स वाले जितने हैं आराम से यहाँ से प्रैक्टिस करिए। और अभी आपका एसिड बेस एंड सॉल्ट भी जो है ऑलमोस्ट अब कंप्लीट हो जाएगा। बेसिक, अ, जो आपका क्षार वाला जो पार्ट है वो बच-, बचा हुआ है। इंपॉर्टेंट जितने बेसिक पढ़ना है, जैसे कि एम जी ओ एच का हॉल्ट वाइज पढ़ना है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जिसे बोलते हैं, ठीक है, साबुन को पढ़ लेंगे, डिटर्जेंट पढ़ लेंगे, वहाँ से आपके सवाल बनते हैं। और फिर उसके बाद सॉल्ट, देखिए सॉल्ट से आपके जेएसएससी ने सवाल पूछे हैं कि आपको कोई भी सॉल्ट आपको दे दिया रहेगा, ठीक है ना, या फिर उसका केमिकल नेम दे दिया रहेगा, या फिर फॉर्मूला दे दिया जाएगा, जैसे कि एन एच फोर सी एल दे दिया रहेगा, अमोनियम क्लोराइड ना लिख करके, तो पूछा जाएगा कि इसकी प्रकृति, इसकी नेचर क्या है, जैसे कि पिछले साल पूछी गई, तो उनको कैसे आप कैलकुलेशन करेंगे बिना रटे, क्योंकि हर आप केमिकल, अ, हर सॉल्ट या लवण को आप तो याद नहीं कर सकते वो उसकी नेचर क्या है, या फिर आप बता भी नहीं पाएंगे कि ये स्ट्रॉन्ग एसिड या फिर वीक बेस का कॉम्बिनेशन है। तो बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे हम लोग कवर कर रहे होंगे अगले क्लास में। तो चलिए पहला सवाल, देखिए पहला सवाल से पहले मैं आपको, अ, जो है कुछ चीज़ें मैं बता दूं। देखिए आपको पढ़ना होता है, यहाँ से एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा जो मैं अभी लिख रहा हूँ, ठीक है भाई। रेलवे में तो खास करके काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जेएसएससी के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा, लेकिन हाँ जो मैं अभी फॉर्मूला बताऊंगा उस फॉर्मूला से आपके क्वेश्चन निकलेंगे, न्यूमेरिकल्स बनेंगे, वो इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये जो फॉर्मूला लिखूंगा इस फॉर्मूला से आपके रेलवे में काफ़ी सवाल पूछे गए हैं। तो बोला गया है क्या यहाँ पे इक्वेशन ऑफ Motion, ठीक है ना, equation of Motion it means इसे हिंदी में कहते हैं गति का समीकरण, ठीक है। <clears throat> गति का समीकरण। तो देखिए तीन इक्वेशन आपको पढ़ने हैं यहाँ पर। पहला जो इक्वेशन है आपका, देखिए इसे ऐसा भी आपसे पूछा जाएगा कि पहला मैंने क्या लिखा इक्वेशन, तो आपसे पूछा जाएगा कि पहला गति का समीकरण <clears throat> कौन सा होता है, तो आप क्या बोलेंगे, v equal to U plus A T. या फिर आपसे पूछा जाएगा कि इक्वेशन ऑफ Motion का जो पहला जो इक्वेशन ऑफ Motion है, ठीक है ना, गति का पहला जो समीकरण है ये किसके किसके बीच संबंध को रिप्रेजेंट करती है, तो क्या कहेंगे आप <clears throat> यहाँ पे क्या है आपका वेलोसिटी, तो आप लिखेंगे यहाँ पर वेलोसिटी और किसके साथ, तो लास्ट वाला लेंगे आप टाइम के साथ। तो पहला जो गति का समीकरण है, यानी कि जो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ Motion है v equal to U plus A T, किसके बीच रिलेशन बताती है, संबंध बताती है, तो आप कहेंगे वेलोसिटी यानी कि वेग और समय के बीच में, ठीक है। और देखिए ये कंटेंट जो लोग डाउट में होंगे क्या बाइलिंगुअल है, तो देखिए क्वेश्चन हिंदी में भी इंग्लिश में भी, उसी प्रकार हमने क्लास में भी पूरा हिंदी इंग्लिश चीज़ें करके आपको दी है और कंटेंट भी आपको बाइलिंगुअल ही मिलेगा। दूसरा इक्वेशन देखिए, दूसरा इक्वेशन क्या है आपका, S equal to U T plus half A T square, ठीक है। तो देखिए इसके बीच किसके किसके रिलेशन है, तो पहला देखिए और अंतिम देखिएगा आप। तो पहला क्या हो गया, एस फोर क्या हो गया आपका, डिस्टेंस भी बोल सकते हैं या फिर आप इसे डिस्प्लेसमेंट भी बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपके एग्जामिनेशन में डिस्टेंस ही मिलेगा, तो डिस्टेंस और टाइम की, सॉरी डिस्टेंस नहीं डिस्प्लेसमेंट मिलेगा, यानी एस क्या हो गया आपका, डिस्प्लेसमेंट मिलेगा, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट होगा और डिस्प्लेसमेंट और टाइम के बीच का यहाँ पर रिलेशन बताएगा, ठीक है। तो फर्स्ट और लास्ट लेना, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ Motion क्या हो गया, v equal to U plus A T. Direct पूछेगा आपसे, एग्जाम में पूछा गया है ग्रुप डी का अगर आप पेपर उठाएंगे तो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ Motion कौन सी है, v equal to U plus A T, S equal to U T plus half A T square, या फिर v square equal to U square plus two A S, तो ये आपको जवाब देनी होगी। थर्ड जो इक्वेशन ऑफ Motion है उसे हम कहते हैं v square equal to U square plus two A S, ठीक है। अब देखिएगा ये किसके किसके बीच रिलेशन पर रहा बता रहा है, तो we for velocity यानी कि वेग और एस फॉर डिस्प्लेसमेंट, यानी कि वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट के बीच यहाँ पर रिलेशनशिप, या फिर जो आपका गति का जो तीसरा समीकरण है किसके किसके बीच रिलेशन बताता है, या ये तीसरा जो इक्वेशन है किन दो फिजिकल क्वांटिटी के बीच इक्वेशन बनती है, तो वेग और डिस्प्लेसमेंट आप कहेंगे। वेग को हिंदी में क्या कहेंगे, वेग, वेलोसिटी को हिंदी में कहेंगे वेग, और डिस्प्लेसमेंट को हिंदी में क्या कहेंगे, विस्थापन, ठीक है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट इक्वेशन है या फिर फॉर्मूला आप बोल सकते हैं जो आपको याद करना है। इसका मेन चीज़ आपको ये याद रखना है कि पहला इक्वेशन ऑफ Motion क्या है, दूसरा इक्वेशन ऑफ Motion क्या है, तीसरा इक्वेशन ऑफ Motion क्या है। ये दूसरी आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना यह है कि जो फर्स्ट जो इक्वेशन है, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ फर्स्ट इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन जो है आपकी, ये किसके किसके बीच रिलेशन शो करती है, तो आप कहेंगे क्या, लास्ट फर्स्ट और लास्ट को लेंगे, वेलोसिटी और टाइम के बीच। Second equation of motion, second equation of motion जो है किसके किसके बीच रिलेशन बताती है, तो डिस्प्लेसमेंट और टाइम के बीच। और आपका जो थर्ड इक्वेशन ऑफ Motion जो है, थर्ड इक्वेशन ऑफ Motion जो है ये किसके किसके बीच रिलेशन बताती है, तो वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट के बीच। ठीक है, ये क्लियर हो गया। अब चलिए अब हम लोग आते हैं सवालों पे, और इसका जो है आपका यूज़ हर एग्जामिनेशन में होगा, हर एग्जामिनेशन मतलब हर एग्जामिनेशन। और ये जो मैंने दो पॉइंट बताया, first equation, second equation, third equation, और किसके किसके बीच रिलेशनशिप है, ये एसएससी और रेलवे में पूछा गया है भाई, और अभी लेटेस्ट रेलवे में भी पूछी गई, तो इसलिए मैंने कहा कि आपको अपडेटेड कंटेंट यहाँ मिलेगा। तो पहला सवाल आपसे पूछा क्या गया है कि dash is a physical quantity amount that can never be negative. कहा गया है कि डैश वह भौतिक राशि है जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती है। ऑप्शन ए है आपका डिस्टेंस यानी कि दूरी, बी हो गया फोर्स यानी कि बल, सी हो गया एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण, और डी हो गया वेलोसिटी यानी कि वेग। अब यहाँ मैंने हिंदी नहीं लिखा क्योंकि हम लोगों ने इस पर इतना डिटेल पढ़ लिया है, तो डिस्टेंस को दूरी वहाँ पर इतनी डिटेल पढ़े कि आपको याद हो गई होगी, ठीक है ना, हिंदी वाले लोग को लिए मैं बोल रहा हूँ। तो क्या है इसका मतलब, देखिए हमने आपको बताया क्या था, हमने आपको क्या बताया था, क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि वह भौतिक राशि कौन है जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती है। तो हमने आपको कुछ इंपॉर्टेंट नोट करवाया था, इस प्रकार से नोट लिखवाया था, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट सात नोट्स हमने लिखवाए थे आपको। अब देखिए सात नोट्स को मैं रिकॉल करवाऊंगा जिससे आपको पूरी की पूरी चीज़ रिवीजन हो जाएगी। तो पहला पॉइंट मैंने क्या बताया था आपको, पहला पॉइंट मैंने ये बताया था कि distance can never be zero, ठीक है। मैंने क्या बोला था कि distance can never be zero. अब मैं इंग्लिश में लिख रहा हूँ, हिंदी में बोलूँगा, distance can never be zero. एक बार इस प्रैक्टिस सेशन को कर लीजिए और मेरे कोर्स को कर लीजिए साइंस, फिर आपको कहीं से भी पढ़ने, कहीं से भी मतलब कि टॉप लेवल के टीचर से भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं इसकी गारंटी लेता हूँ। मतलब दूरी कभी भी शून्य नहीं हो सकती, मैंने आपको ये बताया था, यानी कि distance can never be zero, ठीक है भाई, क्लियर। सेकंड हमने ये बताया था कि, आ, कि distance can be equals to displacement, मतलब डिस्टेंस जो है आपका डिस्प्लेसमेंट के बराबर हो सकती है, ठीक है। और ये मैंने आपको एग्जांपल दिया था, स्ट्रेट लाइन में जब आप जाएंगे तो आप यहाँ ए पॉइंट से जब आप बी पॉइंट में पहुँचेंगे तो आपने एक्स डिस्टेंस कवर किया, और जब आप डिस्प्लेसमेंट निकालते हैं तो इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट को स्ट्रेट लाइन से जोड़ते हैं तो ये वही डिस्टेंस होता है, वही डिस्प्लेसमेंट होता है जितना आप डिस्टेंस कवर करते हैं। फिर तीसरे पॉइंट में हमने ये बताया था क्या कि डिस्टेंस जो होगी ऑलवेज, देखिए, और या तो आपकी वो बड़ी होगी या फिर इक्वल होगी डिस्प्लेसमेंट से, ठीक है। ये मैंने एक इक्वेशन बताया था। चौथा, सॉरी इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने इसमें बताया था। फिर चौथा मैं आपको एक रिलेशनशिप बताया था डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बीच में। कुछ नहीं, इसको मैंने न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में चीज़ें कर दिया था। डिस्टेंस था यहाँ पर डिनोमिनेटर में मैंने डिस्प्लेसमेंट को ले आया तो ग्रेटर देन इक्वल्स टू वन हो गया। और बस मैंने ये कहा था कि अब न्यूमरेटर में यहाँ पर डिस्टेंस जब होगा तो क्या होगा, greater than equals to value जो वन आएगी, वैल्यू जो आएगी वो क्या होगी, greater than equals to one, या तो वन होगी या फिर वन से बड़ी होगी। ये क्या था, इक्वल का साइन था।
और दूसरा हमने एक और आपको रिलेशनशिप बताया था क्या कि जब न्यूमरेटर में डिस्टेंस ना होकर डिस्प्लेसमेंट हो, यानी कि डिस्प्लेसमेंट को यहाँ रखेंगे और डिस्टेंस को नीचे ले आएंगे, तब क्या होगा इस केस में, तो डिस्प्लेसमेंट बाय डिस्टेंस जो होगा ये आपका less than equals to one, one हो सकती है या फिर वन से कम होगी। कब, जब न्यूमरेटर में क्या होगा आपका डिस्प्लेसमेंट होगा। ये चीज़ें आपको याद आ रही है। <clears throat> अब आगे चलते हैं पांचवें पॉइंट में हमने जो आपको नोट डाउन कराया था कि डिस्टेंस का फॉर्मूला हमने आपको बताया था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था और इसके लिए मैंने काफ़ी डिटेल चीज़ें बताई थी। अब देखिए एग्जांपल अब जब मैं लेता हूँ ग्राफ में इस प्रकार से, तो भाई देखिए मैंने एक सेकंड, दो सेकंड, तीन सेकंड इधर लिया, इधर पाँच मीटर, दस मीटर, मीटर पर सेकंड और पंद्रह मीटर पर सेकंड यहाँ मैंने स्पीड ले लिया, वेलोसिटी जो भी ली भाई। तो ये मैंने एक रफली डाटा लिया है, मैं आपको न्यूमेरिकल वैल्यू कैलकुलेट करके चीज़ें दिखाऊं कि किस प्रकार से चीज़ें कांस्टेंट चल रही है। अब उसमें भी आप मतलब बोलते हैं कि अब तो भाई फिर आप इसके लिए बोलेंगे सर ये गैप एक सेकंड का है तो यहाँ पर गैप आप ज़्यादा दो सेकंड का ले लिए, तो भाई ये तो स्केल से मेजरमेंट करके ना बनाएंगे, ये तो हम रफली हैंड से आपको न्यूमेरिकल डाटा कैलकुलेट करके बताते हैं। तो हुआ क्या यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ अभी क्या बोला कि जब आप डिस्टेंस का फॉर्मूला यूज़ करना होता है तो हम यूज़ करते हैं distance equal to speed into time का फॉर्मूला। लेकिन ये फॉर्मूला हम कब यूज़ करते हैं, जब आपकी स्पीड क्या होती है, कांस्टेंट होती है। अब यहाँ पर मैं इतना अभी फिर से मैं डिटेल घुस रहा हूँ कि स्पीड जब आपकी कांस्टेंट होगी तब आप इस फार्मूला को यूज़ करेंगे, कहीं भी आपको इतना डिटेल यहाँ नहीं जाएगा। अब फिर मैंने क्या बोला था कि जब आपकी स्पीड कांस्टेंट नहीं होगी, देखिए कांस्टेंट, अब यहाँ मैंने क्या किया था, यहाँ पर कोई एक व्यक्ति है, ये मान के चलते हैं पाँच किलोमीटर पर आवर से चलता है। अब ये पूरा का पूरा ये डिस्टेंस जो कवर किया है इसने पाँच किलोमीटर पर आवर के से ही कवर किया, यहाँ भी ये पाँच किलोमीटर पर आवर तक ही चला, यहाँ पर भी था तो ये पाँच किलोमीटर पर आवर से ही चला है, इसने चेंज नहीं की अपनी स्पीड, तो इसकी स्पीड कांस्टेंट हो गई, तब हम इस फार्मूला को यूज़ करेंगे। लेकिन अगर इस केस में ऐसा हो जाता, ये व्यक्ति यहाँ पाँच किलोमीटर पर आवर से चला, अब यहाँ पहुँचा ये व्यक्ति तो यहाँ पंद्रह किलोमीटर पर आवर हो गया, और जब यहाँ ये व्यक्ति पहुँचा तो यहाँ बीस किलोमीटर पर आवर हुआ। अब हुआ क्या था उस वीडियो में कि मैंने यहाँ क्या लिखा पाँच किलोमीटर पर आवर, ठीक है, यहाँ मैं लिख रहा हूँ पाँच किलोमीटर पर आवर, यहाँ मैंने लिखा पंद्रह किलोमीटर पर आवर और यहाँ मैंने लिख दिया बीस किलोमीटर पर आवर। ये आपको मैं लिखा हूँ किलोमीटर पर आवर, ये आपकी क्या है, स्पीड है, ठीक है। तो यहाँ पे तो स्पीड आपकी चेंज हो रही है, तो अगर आपको डिस्टेंस निकालना होगा तो आप क्या लिखेंगे, डिस्टेंस का फार्मूला स्पीड इंटू टाइम। हाँ, अभी आपको मैंने यही फार्मूला बताया भाई पाँचवें नंबर में। तो ये स्पीड आप कैसे लिखेंगे, पाँच लेंगे या पंद्रह लेंगे या बीस, तो मैंने कहा था कि भाई आप एवरेज ले लेना। अब देखिए एवरेज निकालना तो मैं अब यहाँ सिखाऊं आपको, ये बताइए। अब भाई को दिक्कत है और वो मुझे ही गलत, मतलब गलत ही मुझे ठहराना उनको, तो भाई ठीक है, अगर आप मुझे गलत ठहरा कर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होते तो अच्छी बात है।
देखिए भाई, अब यहाँ आपको करना क्या था, मैंने कहा कि अब जब भी आपकी स्पीड कांस्टेंट नहीं होगी, ठीक है ना, जैसे कि यहाँ पाँच, यहाँ पंद्रह, यहाँ बीस, यहाँ स्पीड कांस्टेंट है, यहाँ भी पाँच से चल रहा है व्यक्ति, यहाँ भी पाँच से चल रहा है, यहाँ भी पाँच से चल रहा है, तो आप ये फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे। लेकिन इस केस में अब ये फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ नहीं होगा। तो यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला हम यूज़ करते हैं? अब देखिए ये अलग केस कभी भी आपके एग्जाम के सिलेबस में नहीं था, मतलब है ही नहीं है, नहीं था मतलब क्या है ही नहीं। लेकिन मैंने बताया क्योंकि आज तक पता ही नहीं होता स्टूडेंट्स को कि ये फार्मूला हम कब यूज़ करते हैं, distance equal to speed into time, इसलिए मैंने ये चीज़ें बताया, ये दो एग्जाम्पल लेके कि यहाँ पर देखिए ये फार्मूला हम लोग यूज़ नहीं करते। यहाँ पर हम लोग जो यूज़ करते हैं, आप टाइम एंड डिस्टेंस मैथ में भी पढ़ते हैं, तो डायरेक्ट ये फार्मूला क्यों यूज़ करते हैं सर? क्योंकि वो व्यक्ति का जो स्पीड होता है वो कॉन्स्टेंट होता है। तो देखिए अब यहाँ पर हम लोग क्या यूज़ करेंगे, एवरेज स्पीड इंटू टाइम, मतलब इस व्यक्ति का अब हम लोग एक एवरेज स्पीड निकालेंगे। अब देखिए एवरेज कैसे निकलता है, देखिए दो तरह से एवरेज निकालने का बहुत तरह के प्रोसेस है, मैथ अगर आपने पढ़ा है तो, तो एवरेज निकलता है क्या, टोटल जो आप है उनका सम करोगे, ठीक है ना, जो भी टोटल ऑब्जर्वेशन है उसका सम करोगे और बाय नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। तो आप क्या करेंगे, पाँच को, पंद्रह को और बीस को जोड़ दें, ठीक है ना, तो पंद्रह पाँच बीस, बीस चालीस, चालीस बटा तीन, इसकी एवरेज आ जाएगी तेरह तिया उनचालीस, थर्टीन पॉइंट समथिंग, यानी thirteen point three kilometre per hour average speed आ गई इसकी ये। या फिर उसको हम डायरेक्ट ऐसे लिख रहे हैं forty by three into time, इसको यहाँ से यहाँ जाने में मान लेते हैं कि एक घंटा लगा है तो वन आवर में लिख रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ मैंने ये चीज़ वहाँ नहीं किया था, यहाँ मैंने क्या कर दिया था, यहाँ मैंने ये लिख दिया था एवरेज। क्यों? क्योंकि लिखने का बस पर्पस ये था कि मुझे ये बताना था कि यहाँ पर हम ये फार्मूला स्पीड इंटू टाइम ना लिख करके एवरेज स्पीड लिख सकें। तो यहाँ पर अब अगर स्पीड अगर ऐसा होता, ऐसा स्पीड होता, मान लेते हैं यहाँ पर पाँच से चल रहा था व्यक्ति, यहाँ पर अब व्यक्ति जो चला पंद्रह से, और यहाँ भी अब अगर व्यक्ति चलता पच्चीस से, मतलब जो डिफरेंस था, जो चेंज होने का स्पीड ये दस दस अगर डिफरेंस सेम हो जाती, तो यहाँ पर जब हम एवरेज निकालते हैं तो यहाँ एवरेज क्या करते हैं, फर्स्ट को और लास्ट को ऐड करके टू से डिवाइड कर देते हैं, मतलब पाँच प्लस पच्चीस बटे दो यानी कि पंद्रह किलोमीटर पर आवर। तो इतना लॉजिक आपको लगाना पड़ेगा सर, ठीक है ना। तो इतना हम जब डिटेल में पढ़ा रहे हैं इसलिए आप इतना ज़्यादा उंगली करते हैं, इसका मतलब यही है। तो पांचवा पॉइंट हो गया क्लियर, ये चीज़ें क्लियर हो गई। अब छठे पॉइंट पे आते हैं। छठा पॉइंट में हमें क्या पता है, क्या है कि डिस्टेंस जो होती है आपकी, ठीक है ना, डिस्टेंस जो होती है ऑलवेज क्या होती है, पॉजिटिव होती है, ठीक है। डिस्टेंस क्या होती है, ऑलवेज पॉजिटिव, और यही इसका क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा। इट कैन नॉट, ठीक है ना, it can not be zero. Distance कभी भी आपकी क्या होगी, जीरो नहीं होगी। अब आगे का हम एक्सप्लेनेशन नहीं देंगे क्योंकि वो सब कुछ पेड कोर्सेज के लिए भाई, और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसमें, तो वो सब रहने दीजिए, वो सब पेड कोर्स के लिए भाई, ठीक है। इतना भी नॉलेज कम नहीं है जितना मैंने आपको दे दिया। तो मैंने क्या बोला, डिस्टेंस क्या होती है, ऑलवेज पॉजिटिव होती है, it can not, it can not be negative, ठीक है ना, it can not be negative और it can not be zero. Distance कभी भी नेगेटिव नहीं होगी ना ही जीरो होगी। तो क्लियर हो गया। तो पहला सवाल का उत्तर क्या हो गया, dash is a physical quantity amount that can never be negative. कौन जो है आपका नेगेटिव नहीं होगा कभी भी, तो डिस्टेंस। डिस्टेंस को हिंदी में क्या कहेंगे हम लोग, दूरी।
अब आगे चलते हैं दूसरे सवाल पे। दूसरा सवाल क्या बोला गया है, the product of velocity and time provides, ठीक है ना। अब देखिए उस बंदे को ये पता है कि एवरेज यहाँ पर इस तरह से निकलेगा, लेकिन उनको पता होने के बाद भी अब आपको प्रूव करना है कि आप, अरे चीज़ को मैं इतना चीज़ को पढ़ाना होता है ना, तो हर चीज़ में कभी फ्लो में कुछ चीज़ें गलत हो सकती है। अब आप उस एक टॉपिक को पढ़ रहे होते हैं जो दूसरा समझा रहा होता है उसको दस घंटे एक घंटे से चीज़ों को पढ़ रहे होते हैं, तो उसमें गलती निकालना काफ़ी आसान हो जाता है, ठीक है जी। अब दूसरा सवाल क्या है, देखिए the product of velocity and time provide, देखिए क्या बोला गया है, वेग और समय का गुणनफल क्या प्रदान करता है। इसको भी बहुत अच्छा सवाल है। आपको ये बोला गया है क्या कि जो आपका वेग है, ठीक है ना, जो प्रोडक्ट है आपका वेलोसिटी ऑन टाइम, तो वेलोसिटी इंटू टाइम का प्रोडक्ट आपको क्या देता है, तो आपको पता है, मैंने बताया क्या अभी आपको बताया, एक तो डिस्टेंस, जो डिस्टेंस किसका प्रोडक्ट होता है आपका स्पीड इंटू टाइम का, और आपकी जो डिस्प्लेसमेंट होती है ये किसकी प्रोडक्ट होती है आपकी वेलोसिटी इंटू टाइम की। अब डिफरेंस क्या थी आपकी, वेलोसिटी में क्या होता है और स्पीड में डिफरेंस क्या होता है आपको याद होगा, यहाँ पे उतना आपको टाइम बहुत लग जाएगा, ठीक है, अभी दो सवाल ही हुआ, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है भाई, डिस्प्लेसमेंट। अब आगे चलते हैं हम लोग तीसरे सवाल पे। अच्छा सवाल है तीसरा, बहुत ही अच्छे सवाल है ये, आपके पूछा गया सवाल है प्रीवियस ईयर में। क्वेश्चन क्या बोल रहा है यहाँ पे, when the position of an object continuously changes with time relative to an observer. ये एसएससी का पूछा गया सवाल है भाई, ठीक है। आप अगर ये क्या बोलते हैं घटना चक्र उठाएंगे तो ये सवाल आपको एज इट इज मिल जाएगा, यूथ में भी मिल जाएगा ये सवाल। When the position of an object is continuously changing with the time relative to an observer, जब एक पर्यवेक्षक के सापेक्ष समय के साथ वस्तु की स्थिति लगातार बदलती जा रही है तो, समझ में आ रहा है ये सब ग्राफ में आपको कितना क्लियर हो रहा होगा। जब आप ग्राफ का क्लास आपको मैंने दिया, यूट्यूब पर भी डाल रखा है मैराथन क्लास के नाम से, डेढ़ घंटे की वो क्लास है। तो क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि अगर जब आपकी पोजीशन, कोई भी ऑब्जेक्ट है जिसकी पोजीशन, पोजीशन मतलब क्या हो गया आपकी डिस्प्लेसमेंट कंटिन्यूअसली अगर चेंज हो रही है, ठीक है ना, कंटिन्यूअसली अगर चेंज हो रही है with the with time, with time जो है कंटिन्यूअसली चेंजेस हो रही है, एक ऑब्जर्वर को ऐसा फील हो रहा है जब एक पर्यवेक्षक के सापेक्ष, मतलब ऑब्जर्वर के सापेक्ष रिलेटिवली, तो आप सबको ऑप्शन में क्या पूछा गया है कि it is said to be, it is said to be he is at zero velocity, मतलब कहा जा, क्या कहा जा सकता है कि वह शून्य वेग पर है, कहा जा सकता है कि वह गतिशील है, it is said to be he is dynamic condition. Option C, it is said to have covered some distance, कहा जा सकता है कि उसने कुछ दूरी तय की है। और चौथा जो अंतिम ऑप्शन है, कहा जा सकता है कि वह आराम की स्थिति में है, या फिर it is said to, it is said that it is in a state of rest. देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है इसको पहले समझिए। क्वेश्चन आपको ये बोल रहा है कि इस ग्राफ से इसको अच्छे से आपको समझ में आएगा, इसलिए हमने ग्राफ का आपको नॉलेज दिया। यहाँ पे आपको जो है ये आपका कौन सा ग्राफ आपको दिया हुआ है, डिस्प्लेसमेंट क्वेश्चन में आपको यहाँ पे दिया है डिस्प्लेसमेंट टाइम का ग्राफ। कैसे, तो देखिए कैसे मैंने पहचाना, तो आपको भी एकदम तरीका सिखाएंगे सर जो हम जैसे पहचानते। पोजीशन दिया है, पोजीशन बोले तो डिस्प्लेसमेंट, और किसके रिलेटिवली, टाइम के रिलेटिव, तो डिस्प्लेसमेंट टाइम, तो आगे जो रहता वो कहाँ जाता, वाई एक्सिस में, और इधर वाला एक्स एक्सिस में, तो ये आपका क्या हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट, या इस डिस्प्लेसमेंट को ही आपने क्या कहा है, पोजीशन कहा, ठीक है, आपने क्या कहा है, पोजीशन कहा, ठीक है, इतना क्लियर है। अब यहाँ पर कौन सा आप ग्राफ बनाएंगे, तो आप डायरेक्टली आपके दिमाग में आना चाहिए स्ट्रेट लाइन वाला ग्राफ बनेगा। क्यों? क्योंकि देखिए क्वेश्चन में बोला गया है कि when the position of an object is continuously, लगातार बदलती जा रही है टाइम के अकॉर्डिंग। तो देखिए ये जो वेलोसिटी, अब डिस्प्लेसमेंट टाइम का अगर आपको याद आ रहा है भाई, डिस्प्लेसमेंट टाइम का जो ग्राफ का जब हम स्लोप लेते हैं, स्लोप बोले तो ढाल, कैसे निकालते थे टेन थीटा करके, वो क्या देता था आपका, वेलोसिटी देता था, है ना जी। तो वेलोसिटी, तो देखिए ऑप्शन में भी सारा वेलोसिटी की ही बात की गई है, वेग, यहाँ भी वेग डायनेमिक कंडीशन है, और यहाँ भी आपका वेग है। देखिए चौथा ऑप्शन में भी आपको वेग ही मिलेगा, रेस्ट मोड में है, यानी कि वेलोसिटी यहाँ पर जीरो, मतलब भी ही यहाँ पर बात की गई है। तो देखिए भाई यहाँ पर ये ग्राफ में, अब यहाँ पर टाइम है, ये मान के चलते हैं ये आपका एक घंटा है, वन आवर है, टाइम मैंने आवर में ले लिया है भाई। अब ये दूसरा आवर हो गया, ठीक है, ये आपका तीसरा आवर हो गया। अब देखिए ये गैप वन आवर का, तो ये थोड़ा सा स्लाइटली आज ज़्यादा दिख रहा होगा क्योंकि मैंने स्केल यूज़ नहीं किया भाई। तो ये मैं आपको न्यूमेरिकल डाटा प्रूव कर रहा हूँ अभी, इसको समझिए आप। तो ये आपका जो वैल्यू है ये आपका एक हो गया, दो घंटे में आपने ये डिस्प्लेसमेंट कवर कर ली। अब जब आप स्केल से करेंगे ना मेजरमेंट लेकर के नापेंगे तो ये एकदम इक्वल, जो गैप ये होगा, ये जो गैप होगा एकदम इक्वल होगा, ये वाला जो गैप, ये वाला गैप, ये वाला गैप बिल्कुल इक्वल आएगा। यहाँ इक्वल नहीं आने का रीज़न है कि मैं हाथ से बना रहा हूँ। यहाँ पर आपकी जो डिस्प्लेसमेंट आपने जो है, मैं मान के चल रहा हूँ किलोमीटर में लिया, आपने पाँच किलोमीटर कवर किया है, यहाँ दस किलोमीटर कवर किया है, यहाँ पर पंद्रह किलोमीटर कवर किया। तो चलिए इस पॉइंट पर, ठीक है ना, वन आवर में हम स्लोप निकालते हैं एस वन लिख करके, तो हमारा क्या आएगा डिस्प्लेसमेंट अपन टाइम, यानी कि डिस्प्लेसमेंट क्या है आपकी ये भाई स्लोप कैसे निकलता है, टेन थीटा, मैं लिख दूं यहाँ पर tan theta equals to P by B, यानी लंब बटे आधार। ये क्या हो गया लंब, ये ट्राइंगल बन गया ना, ये लंब, तो ये लंब हो गया, ये लंब यहाँ से ये कितना डिस्टेंस है, ये पाँच मीटर, और आधार में क्या है वन आवर, तो पाँच बटे वन यानी कि आपकी कितनी आ गई पाँच, और ये स्लोप आपको क्या देता है वेलोसिटी, यानी कि वेलोसिटी कितनी आ गई पाँच मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब आगे चलिए यहाँ पर, तो यहाँ पर स्लोप निकालते हैं, ठीक है, ढाल निकलेगा, तो लंब बटे आधार, तो ये लंब कितना है दस है, तो स्लोप टू निकालेंगे कितना दस बटे आधार कितना है ये दो, तो दो से हम इसे डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा पाँच मीटर पर सेकेंड। तो देखिए वेलोसिटी क्या है कंटिन्यूअसली यहाँ पर चेंज कर रहा है क्या, पाँच मीटर पर सेकेंड, यहाँ पर भी पाँच मीटर पर सेकेंड ही है, तो आप क्या कहेंगे, यहाँ पर तो सर वेलोसिटी 5 मीटर पर सेकेंड, यहाँ भी 5 मीटर पर सेकेंड, तो यहाँ पर आपकी जो वेलोसिटी आई है, ये जो वेलोसिटी आ रही है ये कैसी आ रही है, यूनिफॉर्म आ रही है, यानी कि एक समान है। लेकिन आपको क्वेश्चन में क्या बोला गया कि ऑब्जेक्ट इज कंटिन्यूअसली चेंजेस, ठीक है ना। जो पोजीशन है, देखिएगा सुनिएगा ध्यान से, यहाँ पर आपको क्वेश्चन में क्या बोला गया कि when the position of object is continuously changes, तो पोजीशन देखिए कंटिन्यूअसली चेंज हो रहा है चाहे टाइम के अकॉर्डिंग। एक घंटे में पोजीशन आपका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ 5 किलोमीटर, दूसरे घंटे में आपका 10 किलोमीटर, तीसरे घंटे में आपका 15 किलोमीटर। तो इस केस में आपने जब वेलोसिटी निकाला तो आपकी क्या वेलोसिटी जीरो आई है क्या, पहला हमें ये बताइए, वेलोसिटी जीरो आई नहीं, कुछ आई है 5 मीटर पर सेकेंड, यहाँ पर भी 5 मीटर पर सेकेंड, मतलब ये आपको वो ग्राफ से समझ में आ रहा है कि ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी का कंडीशन है। तो पहला ये ऑप्शन को मैं एलिमिनेट करना आपको बता रहा हूँ कैसे एलिमिनेट मैंने किया है। It is said to be at an state of rest, तो ये तो नहीं है, रेस्ट होगा नहीं, भी वैल्यू आ रहा है यहाँ पे जीरो ही नहीं है, क्लियर है, यहाँ खत्म हो गया। It is said he has at zero velocity, देखिए दूसरा भी ऑप्शन खत्म हो गया। अब इतना, अब आपके पास बचता है केवल दो पॉइंट, एक तो बी है और एक सी है। It is said to have covered some distance, अब ये क्या है बोला गया है, कहा जाता है कि उसने कुछ दूरी तय की है, ये कोई मतलब है इस ऑप्शन का? यहाँ तो यहाँ इन्होंने लिखा है कि इसने टाइम के अकॉर्डिंग इसने कुछ पोजीशन इसकी लगातार चेंज हो रही है, डिस्प्लेसमेंट बढ़ती जा रही है, तो वो चीज़ तो यहाँ क्वेश्चन में बोला गया। बी ऑप्शन देखिए, इट, इट कहा जा सकता है क्या कि वो गतिशील है, डायनेमिक कंडीशन में है, तो बिल्कुल ये डायनेमिक कंडीशन ऑप्शन बी इसका सही परफेक्ट आंसर इसका बी होगा। अब देखिए, अब आप कहेंगे आपके मन में आएगा सर ये ग्राफ, तो ऐसा भी तो आप ग्राफ बना सकते थे सर, ये वाला जो हमने बताया था, तो यहाँ पर भी वेलोसिटी बिल्कुल, यहाँ पर बस वेलोसिटी डिक्रीज होगी, और दूसरा ये भी ग्राफ बना सकते हैं, यहाँ पर वेलोसिटी इंक्रीज होगी। समझ रहे हैं ना भाई? आप देखिए ग्राफ में मैंने इतना आपको डिटेल चीज़ें समझा दी है, ये ग्राफ बना रहे थे तो यहाँ वेलोसिटी डिक्रीज कर रही थी आपकी, हाँ, और जब आप ये वाला ग्राफ बनाए, ये वाला ग्राफ बनाया तो यहाँ वेलोसिटी डिक्रीज कर रही है, और जब आपने ये ग्राफ बनाया है तो यहाँ पे आपकी वेलोसिटी क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है। तो ये वैल्यू, ये आपका ग्राफ वाला कंसेप्ट आपका क्लियर भी हो रहा है यहाँ पे चीज़ें, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो अब चलिए हम लोग चलते हैं चौथे सवाल पे। चौथा सवाल में क्या आपसे बोल रहा है, आपका एक न्यूमेरिकल यहाँ पूछा गया है। तो देखिए पूरा डिटेल मैंने कहा था ना कि आपको क्वेश्चन सेशन में पूरा मैं प्रैक्टिस भी करा दूंगा, रिवीजन भी करा दूंगा। तो a driver drives his car at the constant speed and covers a distance of 288 metre in 60 second, find the speed. कि कोई एक चालक है जो समान गति से अपनी कार को चलाता है। देखिए यहाँ लिख दिया इन्होंने समान गति से, यानी कि कांस्टेंट स्पीड से आप चल रहे हैं। तो वो वाला फॉर्मूला याद आ रहा है, distance equal to speed into time. तो सिलेबस में यही पढ़ना ही है सर, तो यही रहेगा ही आपके पास में। तो कहा गया कि समान आपकी कार जो है समान गति से अपनी कार को आप चलाते हो और 60 सेकंड में आप 288 मीटर की दूरी तय कर लेते हो, तो गति ज्ञात करें। तो सिंपल सी बात है, हमें क्या निकालना है, गति निकालना है, यानी कि स्पीड निकालनी है, ठीक है। तो स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास पता है क्या है कि स्पीड इक्वल्स टू क्या होता है, डिस्टेंस अपन टाइम है ना भाई, डिस्टेंस अपन टाइम होता है। तो डिस्टेंस कितनी दी गई आपने, कितना कवर किया है 288 मीटर, और कितने टाइम में, 60 सेकंड में। तो आप इसे सॉल्व कर लेंगे एक बार। तो जब आप इसे सॉल्व कर रहे होंगे तो कितने से कटेगा ये, छः चौका चौबीस, हाँ छः दहिया साठ, छः चौके चौबीस, छः सत्ते बयालीस, छः अट्ठे अड़तालीस, यानी कि 4.8 मीटर पर सेकेंड। देखिएगा सॉल्व करने का तरीका, मैंने इसको 10 में ही रखा जानबूझ के, क्योंकि इसको फिर मैं फर्दर डिवाइड कटिंग कुछ नहीं करूंगा, बस एक पॉइंट बैठा दूंगा, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो इसका सही उत्तर कितना हो जाएगा, 4.8 मीटर पर सेकेंड। ठीक है भाई, आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्या सवाल दिया गया, देखिए अच्छा सवाल है ये भी आपका, किरण, आ, किरण, हाँ बिल्कुल किरण ही है। हाँ चलिए तो क्वेश्चन पहले समझते हैं। क्वेश्चन में आपको ये बोल रहा है कि किरण जो है swims in a 90 metre long pool, ठीक है, सी सी होगा, ठीक है, यहाँ पे डबल ई हो गया। She cover 360 metre in two turns by swimming. समझिएगा ध्यान से, यहाँ लिखा है इन्होंने 360 metre in two turns by swimming from one end to the other end and back along the same position of straight path, find the average velocity of Kiran. <clears throat> ठीक है भाई, बड़ा सिंपल सा सवाल है, बस लैंग्वेज का खेला है अगर आप समझ गए और कंसेप्ट अगर आपको क्लियर है तो बस खेला क्लियर है। यहाँ पे अगर डिस्प्लेसमेंट की चीज़ें अगर आपको समझ में आ रही है तो हमेशा कहा था कि पोजीशन जब भी होगा तो डिस्प्लेसमेंट आपको माइंड में चलना चाहिए, और डायरेक्ट पूछा भी है एग्जाम में पोजीशन मीन्स क्या है, डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस। तो किरण 90 मीटर लंबे पूल में तैरती है, 90 मीटर जो है एक पूल है, 90 मीटर लंबा एक पूल है, उसमें तैरती है वो एक छोर से दूसरे छोर तक, और फिर वहाँ से वापस उसी सीधे पथ पर तैर कर वह दो बार में 360 मीटर की दूरी तय करती है। ठीक है, सुनिएगा ध्यान से क्या लिखा उन्होंने, किरण 90 मीटर लंबे पूल में तैरती है एक छोर से, ठीक है ना, एक छोर से दूसरे छोर तक, और फिर वहाँ से वापस उसी सीधे पथ पर, याद रखिएगा जहाँ से वो गई फिर वो वहीं पर आ गई। अब समझ में आ रहा है आपको, यहाँ से वो गई है भाई, ठीक है, तैरना स्टार्ट की एक एंड से, ये दूसरा एंड आए और ये फिर वापस इसी एंड से वापस लौटी और फिर फाइनली वे वापस अपने ओरिजिनल एंड पर आ गई है। ठीक है, तो अब हमें ये बताइए इसका डिस्टेंस कितना, मान लीजिए ये यहाँ से एक्स किलोमीटर कवर किया है और ये वापस आया इसने फिर एक्स और एक्स किलोमीटर, तो इसका डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो आप बोलेंगे सर डिस्टेंस तो टू एक्स हो जाएगा। अब इसकी डिस्प्लेसमेंट कितनी हो जाएगी भाई, तो ये देखिए इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट, तो इसकी डिस्प्लेसमेंट कितनी हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। ठीक है सर, तो यहाँ पे तो हमें पता चल गया सर इसकी डिस्प्लेसमेंट जीरो है, और औसत तो वेग बताना यानी कि हमें बताना है एवरेज वेलोसिटी। एवरेज वेलोसिटी क्या होता है, टोटल डिस्प्लेसमेंट अपन टाइम, ठीक है ना, टोटल टाइम बोल सकते हैं आप। तो टोटल डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू ही कितनी है, तो ज़ीरो है, बाकी कुछ भी हो तो आंसर क्या आएगा आपका, ज़ीरो मीटर पर सेकेंड, इसका उत्तर हो जाएगा सही। तो ऑप्शन जो है आपका ए होगा सही उत्तर।
अगला क्वेश्चन छठा नंबर पे आते हैं, क्या बोल रहा है कि the acceleration of an object is the change in its per unit time. देखिए ये इसका मैं एक अलग सा प्लेलिस्ट बना दूंगा, एक साइंस प्रैक्टिस सेशन के नाम से, ठीक है ना, science practice session JSSC CGL लिख दूंगा, ठीक है। तो जेएसएससी वाले आराम से यहाँ से सारी क्लास करिएगा, पूरा फिजिक्स में, पूरा केमिस्ट्री में, पूरा बायोलॉजी का इस प्रकार से मैं प्रैक्टिस सेशन के थ्रू भी आपकी कोशिश करूँगा। लेकिन फिर से कहूँगा कि देखिए कुछ चीज़ें तो यहाँ मैं हर चीज़ को नहीं बोल सकता ना, क्योंकि पेड कोर्स में बहुत सारे स्टूडेंट इनरोल है, उनको भी ख़राब लगेगा। तो आप अगर पढ़े हैं पूरा इसलिए आप क्लास में इनरोल नहीं हुए होंगे, अगर फाइनेंशियली इशू है तो ज़रूर हमसे आप संपर्क करिएगा, नंबर आपको दिया हुआ है। लेकिन फिर भी सर फोर नाइन्टी नाइन ज़्यादा प्राइस नहीं है, जिस तरह से मैं कंटेंट दे रहा हूँ वो समझा रहा हूँ। बाकी आगे देखते हैं हम लोग छठा सवाल पे, the acceleration of an object is the change in its dash per unit time. The acceleration of an object is the change in its per unit. यहाँ एक्सेलरेशन का आपसे क्या पूछा, डेफिनेशन पूछा गया है कि किसी वस्तु का त्वरण इसके डैश में प्रति इकाई समय में हुआ परिवर्तन है। भैया जी क्या आप हमें बता सकते हैं एक्सेलरेशन कितना प्यार से आपको हमने समझाया था? हाँ, हमने क्या बोला था, जो आपका एक्सेलरेशन यानी कि जो त्वरण होता है ये क्या होता है, रेट ऑफ, मैंने बोला था rate of change in velocity, यानी कि rate of change in velocity, तो चेंज ये डेल्टा चेंज को बताता है और रेट आपका टाइम आ गया। हाँ ये आपका हो गया एक्सेलरेशन। तो किस में चेंज, वेलोसिटी में चेंज, ठीक है ना भाई, पर यूनिट टाइम या फिर विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। इसकी एसआई यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। अब हमें बताइए यह स्केलर क्वांटिटी या वेक्टर क्वांटिटी, हमने क्या बताया था कि ये आपका वेलोसिटी क्या है, आपका वेक्टर है, और ये क्या है आपका स्केलर है। अगर एक भी अगर वेक्टर आ जाए तो ये आपकी रिजल्टेंट जो आएगी वो क्या होगी, वेक्टर क्वांटिटी आएगी। बताइए कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है सर। स्पीड की अगर आपसे पूछ ली तो आप क्या बताओगे, डिस्टेंस अपन टाइम, तो ये भी स्केलर, ये भी स्केलर, तो स्पीड भी क्या हो जाएगा, स्केलर। वेलोसिटी अगर आपसे पूछ ले, डिस्प्लेसमेंट, ये सब देखिए हमने आपको पूरा कोर्स में बहुत अच्छे से समझाया। डिस्प्लेसमेंट, अब डिस्प्लेसमेंट अगर क्या आपकी वेक्टर है, टाइम क्या है आपकी स्केलर, एक भी वेक्टर तो ये रिजल्टेंट वेक्टर। चीज़ें क्लियर है ना? तो रटना तो कुछ भी नहीं है सर साइंस में, अब अगर आप एक बार अच्छे से हमारे साथ पढ़ लिए तो। तो बस इसका उत्तर क्या हो गया, किसी वस्तु के त्वरण इसके डैश में प्रति इकाई समय में, तो प्रति इकाई समय में किसमें परिवर्तन, वेलोसिटी में, यानी कि वेग में परिवर्तन, तो वेग में परिवर्तन इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए वेलोसिटी। अगला सवाल जो है सातवां सवाल है आपका। सातवां सवाल, एक मिनट भाई, सातवां सवाल क्या बोल रहा है आपसे, सातवां सवाल आपसे ये बोल रहा है कि average speed and average velocity indicate the speed of the object. देखिए जो आपकी एवरेज स्पीड है, बहुत अच्छा सवाल है ये, कितना कंसेप्चुअली ये सब सवाल है, अगर इन पे थोड़ा सा अगर आप काम कर लें। एवरेज स्पीड आपको बोला यानी कि औसत चाल और औसत वेग वस्तु की गति को दर्शाता है। जो वस्तु की, जो मान लेते हैं ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट क्या है, Motion में है, ठीक है भाई। और आपको इसका दे दिया गया है आपको एवरेज स्पीड और इसका आपको दे दिया है आपका एवरेज वेलोसिटी। तो ये जो एवरेज स्पीड है और ये एवरेज वेलोसिटी जो है, इस ऑब्जेक्ट का जो Motion है, ये Motion इसके किस Motion को बता रहा है, समझ रहे हैं भाई। तो वही आपसे पूछ रहा है कि average indicate the speed of the object, चाल औसत वेग किस गति, उसके जो Motion है यानी कि इसकी जो गति है किस गति को दर्शाता है। तो एवरेज स्पीड किसको दर्शाता है कि उसने कितना डिस्टेंस कवर किया है, और एवरेज वेलोसिटी किसको दर्शाता है, रिप्रेजेंट करता है, तो डिस्प्लेसमेंट को, कि उसने कितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया। तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, चलिए देखते हैं पहले। औसत चाल और औसत वेग वस्तु की गति दर्शाता है, लॉन्ग डिस्टेंस, ठीक है भाई। उसके बाद आपको बोला है option number B in short distance, कम दूरी में। अच्छा अच्छा देखिए यहाँ पे सवाल को थोड़ा सा समझना होगा। Average speed and average velocity indicate the speed of the object during the given interval होगा, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि देखिए हम लोग जो एवरेज स्पीड निकालते हैं कैसे निकालते हैं, डिस्टेंस बटे टाइम, और एवरेज वेलोसिटी जो निकालते हैं टोटल डिस्प्लेसमेंट अपन टाइम, ठीक है ना। तो जो गति जो आती है एवरेज स्पीड की, जो आपने गति निकाले हो या एवरेज वेलोसिटी जो आपने गति निकाला है, वो किसके रिप्रेजेंट मतलब किसके रिस्पेक्ट में, तो टाइम के रिस्पेक्ट में, है ना। तो वही पूछा गया कि औसत चाल और औसत वेग वस्तु की गति दर्शाता है ड्यूरिंग द गिवन, जो आपके टाइम जो गिवन है उस गिवन टाइम में आपने कितना डिस्टेंस कवर किया है वो एवरेज स्पीड से निकलेगा, है ना। इस गिवन टाइम में आपने कितना डिस्टेंस कवर किया एवरेज स्पीड बताएगा, उस गिवन इंटर में आपने कितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया वो आपका एवरेज वेलोसिटी बताएगा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, option number C, during the given interval, option number C इसका सही उत्तर। अच्छा सवाल है ये भी। अब अगले चलते हैं आठवें सवाल पे। अगला सवाल, अच्छा सवाल आठवां नंबर भी क्या बोल रहा है आपसे, द इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। ध्यान से सुनिएगा, एक वर्ड है आपका इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी यानी कि तात्कालिक वेग, और एक है आपका एवरेज वेलोसिटी। यहाँ भी वेलोसिटी, यहाँ भी वेलोसिटी, लेकिन वेलोसिटी से पहले यहाँ एवरेज है और यहाँ वेलोसिटी से पहले इंस्टेंटेनियस है। तो यही पूछा है कि the instantaneous velocity and average velocity are equal when the object, जो इंस्टेंटेनियस ऑब्जेक्ट है और जो एवरेज वेलोसिटी है वो इक्वल होगी कब, ऑब्जेक्ट कब, क्या ऑब्जेक्ट क्या मतलब कि तात्कालिक वेग और औसत वेग तब बराबर होते हैं जब वस्तु हैज़ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन एक समान त्वरण पे होगी, एक वृत्त में चल रही होगी, हैज़ वेरिएबल एक्सेलरेशन यानी कि परिवर्तित त्वरण होगी, हैज़ जीरो एक्सेलरेशन यानी कि शून्य त्वरण होगी। देखिए सबसे पहले समझिए कि वेलोसिटी का मतलब क्या होता है। देखिए वेलोसिटी का पहले मतलब समझिए पहले, तो वेलोसिटी का मतलब क्या होता है सर, वेलोसिटी का मतलब क्या होता है सर आपका चेंज, आ, मतलब कि डिस्प्लेसमेंट अपन टाइम होता है, ठीक है ना। मतलब जो डिस्प्लेसमेंट टाइम के अंतराल में आपने जितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया है वो होता है। लेकिन ऑप्शन अब आइए, हैज़ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, एक वृत्त में चल रहा हो, has variable acceleration, zero acceleration. अब एक्सेलरेशन आपने ऑप्शन में जैसे ही देखा तो एक्सेलरेशन को कैसे डिफाइन करते हैं, rate of change in velocity ठीक है ना। रेट, रेट हो गया समय, और रेट ऑफ किसमें चेंज, वेलोसिटी में चेंज। अब देखिए अगर वेलोसिटी में चेंज अगर कुछ होता ही नहीं है, मतलब डेल we की वैल्यू अगर ज़ीरो हो गई तो आपकी एक्सेलरेशन भी क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। बताइए ये होगी कि नहीं होगी? ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कि नहीं? ये अगर चेंज इन वेलोसिटी यानी वेलोसिटी ही चेंज जीरो हो गई तो एक्सेलरेशन आपकी क्या हो गई, ज़ीरो हो गई। अब आइए instantaneous velocity and average velocity are equal, यानी कि इंस्टेंटेनियस मतलब कि एट अ सर्टेन टाइम पे और जो एवरेज आपने एक समय अंतराल चला और उसका पूरा का पूरा एवरेज निकालने के बाद जो वेलोसिटी आई है, ठीक है, वो इक्वल कब होगी? तो सिंपल सी बात है, क्या यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगा? यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब क्या है कि वेलोसिटी क्या हो रही होगी वहाँ पर कॉन्स्टेंटली चेंज हो रही होगी। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन मतलब क्या, यहाँ पर भी पाँच मीटर पर सेकंड से चल रही है, यहाँ भी आपकी दस मीटर, आ, मतलब यहाँ पर भी पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर से ही चल रही होगी। और वेलोसिटी कैसे चेंज कर रहा होगा, पाँच, पाँच से दस, दस से पंद्रह, ठीक है, इस प्रकार से वेलोसिटी चेंज हो रही होगी। तो अब हमें ये बताइए, ये तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगा नहीं, क्यों नहीं होगा? क्योंकि आपका instantaneous velocity average velocity equal होनी चाहिए, लेकिन वहाँ पर एक समान कॉमन डिफरेंस होकर के उसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है। एक वृत्त में चल रहा होगा, अगर वृत्त में चल रहा भाई तो उससे कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर ये इक्वल होगा नहीं क्योंकि इसकी डायरेक्शन वृत्त में आपको क्या होगी, चेंज होती चली जाएगी, ठीक है ना। हमने कहा था कि यहाँ पर इसकी ये डायरेक्शन यहाँ पर, तो इक्वल की सवाल ही नहीं उत्पन्न होती है। हैज़ वेरिएबल एक्सेलरेशन, अगर एक्सेलरेशन वेरिएबल है मतलब इस पॉइंट पे पाँच मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, यहाँ पर इसका हो सकता है सात मीटर पर सेकंड स्क्वायर, इसलिए वेरिएबल है तो वेलोसिटी भी यहाँ पर कांस्टेंट नहीं होगी। अब आइए अंतिम पॉइंट है जीरो एक्सेलरेशन। अगर एक्सेलरेशन ही अगर आपका जीरो है, इट मीन्स एक्सेलरेशन जीरो कब होता है, जब आपका वेलोसिटी चेंज इन वेलोसिटी आपका क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। ए इक्वल्स टू क्या होता है, v minus U by T. अगर ये जीरो हो गया भाई तो जीरो इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, v minus U by T, यानी कि v बराबर यू है, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगी आपकी, इक्वल हो जाएगी, यानी कि वेलोसिटी आप पाँच मीटर पर सेकेंड से ही चल रहे होंगे। क्लियर है भाई? तो ये हो गया आपका क्या, एक्सेलरेशन इक्वल्स टू जीरो, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसका हमने ग्राफ भी आपको बताया था इस प्रकार से, वेलोसिटी टाइम का ग्राफ था और इस प्रकार से मैंने स्ट्रेट लाइन रखा था एकदम हॉरिजॉन्टल। तो यहाँ पर आपका 10 मीटर पर सेकंड से चल रहा है तो 10 मीटर पर सेकंड इस टाइम पर भी, इस टाइम पर भी, इस टाइम पर भी। तो इसका अगर आपने स्लोप निकाल, स्लोप में बोल रहा हूँ, इसका जो अब एक्सेलरेशन आप निकालेंगे तो इसका एक्सेलरेशन क्या आएगा, जीरो आएगा। भाई स्लोप निकालना ही नहीं क्योंकि इसमें तो कोई ढाल ही नहीं है, तो जीरो हो गया इसका एक्सेलरेशन, सिंपल सी बात है, ठीक है, क्लियर हो गया। अब अगले सवाल पे चलते हैं, नौवां सवाल पे। दस सवाल आज हम लोग करेंगे, बाकी अगला पंद्रह सवाल हम लोग अगले पार्ट में करेंगे, ठीक है जी, क्योंकि अभी हमें सर केमिस्ट्री की क्लास लेनी है एप्लीकेशन पे, एसिड बेस और सॉल्ट और लॉज ऑफ Motion भी आज हमें ख़त्म करना, न्यूटन्स का थर्ड लॉ भी। तो अगला सवाल क्या बोला गया है कि the motion of an object, the motion of an object in a specified direction is called. क्या बोला कि किसी बहुत बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल, एकदम मतलब क्या ही बोले, मलाई क्वेश्चन है ये भाई, और बहुत ईजी क्वेश्चन है।
किसी निर्दिष्ट दिशा में किसी वस्तु की गति को क्या कहा जाता है? एक स्पेसिफाइड डायरेक्शन एक स्पेसिफाई कर दी गई, डायरेक्शन की बात आ गई तो उसकी गति को आप क्या कहेंगे? उसकी गति को क्या कहेंगे? वेलोसिटी कहेंगे या स्पीड कहेंगे, ये बताइए। तो बिल्कुल उसकी गति को क्या कहेंगे आप? तो आप क्या कहेंगे उसको? आप वेलोसिटी कहेंगे। क्या कहेंगे आप? वेलोसिटी कहेंगे। ठीक है भाई, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अगला पॉइंट दसवां सवाल था, आज की क्लास यहाँ समाप्त करेंगे हम लोग, न्यूमेरिकल ही है। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि if the velocity of car increase from five metre per second to ten metre per second, ठीक है, आपकी वेलोसिटी की कार की जो है वो पाँच से दस हो गई है इन फाइव सेकेंड में। व्हाट व्हेन सॉरी, तो आपसे एसेलरेशन पूछा गया है, या पाँच सेकंड में कार का वेग पाँच से दस हो जाए तो उसका त्वरण कितना होगा। तो सिंपल सी बात है, त्वरण एसेलरेशन आपसे पूछ लिया गया है, तो एसेलरेशन क्या होता है? Rate of change in velocity. तो भाई चेंज चेंज इन वेलोसिटी कितना आया है? पाँच से दस, यानी कि फाइनल माइनस इनिशियल इनिशियल करेंगे तो फाइनल कितना है? दस, और इनिशियल कितना था? पाँच, और कितना टाइम लगा आपको? आपको टाइम कितना लगा? पाँच से दस करने में पाँच सेकंड लगा, तो पाँच हो गया, तो यहाँ पाँच बटे पाँच यानी कि एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर आंसर, तो ऑप्शन नंबर इसका डी जो होगा इसका सही हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए दस क्वेश्चन चालीस मिनट में मैंने बहुत चीज़, अगर आप अगर ध्यान से दिए देखे होंगे तो आपको दस क्वेश्चन लग रहा होगा, लेकिन मैंने speed distance time sorry speed velocity और एक्सेलरेशन की काफ़ी कंसेप्ट और ग्राफ को भी मैंने काफ़ी चीज़ें समझाने की कोशिश की है। आगे चलेंगे सर, देखिए आगे पूरा आपका कंटेंट पूरा रेडी है पार्ट टू के लिए, पूरा हम लोग पच्चीस क्वेश्चन पे चलेंगे, पूरा पच्चीस क्वेश्चन में पूरा Motion एकदम उखाड़ देंगे अच्छे से, ठीक है ना, देख सकते हैं आप, ठीक है, पूरा कंटेंट रेडी है हमारे पास। तो चलिए आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, और जो अगर वीडियो अच्छा लगा हो, ये आपका सपोर्ट अगर मिलता है तो इससे प्रकार से हम लोग साइंस को भी रिवाइज कर लेंगे यूट्यूब में, या फिर इसको एज इट इज़ एप्लीकेशन पे ही डाल दिया जाएगा। ठीक है भाई, तो चलिए मिलेगा हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।